Hey guys welcome to my channel Lina's lifestyle. Guys आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये वाला bridal makeup look जो मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार मैंने डाला है। एक bridal second time sorry second time डाला है। बहुत ही प्यारा है HOT pink कलर का लहंगा है और जो ज्वेलरी है वो मैंने लोकल मार्केट से परचेज़ की है। बहुत ही affordable range में है। गाइस प्लीज़ एक लाइक तो बनता है, लाइक और शेयर ज़रूर करना, subscribe भी कर लेना, क्योंकि एक वीडियो बनाने में गाइस बहुत बहुत मेहनत लगती है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe जरूर करना। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। गाइस सबसे पहले मैंने फेस को अच्छी तरह से वॉश किया है और एक पैक यूज़ किया था, वो पैक भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये है गुड वाइब्स का ग्रीन टी टोनर। टोनर लगा के हम स्किन के जितने भी पोज है उसे मिनिमाइज़ करेंगे। और वैसे भी टोनर गाइस करना चाहिए, आप सी टी एम करते हैं डेली, टोनिंग ज़रूर करनी चाहिए स्किन की, तो अच्छा रहता है, स्किन ग्लोइंग और शाइनी होती है। इसको अच्छी तरह से हम ऑब्जर्व होने देंगे स्किन में, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे। ये है हिमालयाज़ की विंटर डिफेंस मॉइस्चराइज़र क्रीम, जो बहुत ही अच्छे ऑयल्स हैं इसमें, आमंड ऑयल है, जोजोबा ऑयल है, जो काफ़ी अच्छे थिक है। गाइस थिक क्रीम लगाना शुरू कर दीजिए क्योंकि विंटर बढ़ गए हैं, ठंड बढ़ गई है सॉरी काफ़ी, तो अच्छे से हम इसको लगाएंगे ताकि हमारी स्किन अच्छी तरह से हाइड्रेट हो जाए। थिक क्रीम इसलिए लगानी चाहिए विंटर में क्योंकि आपकी स्किन पूरे दिन के लिए ना हाइड्रेट रहेगी, सॉफ्ट रहेगी, इसलिए तो अच्छे से लगा लिया। उसके बाद मैं ऑल टाइम फेवरेट मेरी ये ब्रो पेंसिल, अगर आपको पता होगा ये स्विस ब्यूटी की है, अच्छे से अपने आईब्रोज करेंगे। ये है बीबी का कंसीलर जो काफ़ी अच्छा मेरी स्किन टोन को बिल्कुल मैच करता है। उससे पहले हम अपनी जो आईब्रो उसे डिफाइन करेंगे। गाइज आईब्रो डिफाइन ज़रूर करें। अगर आपको जिस तरह से मैं कर रही हूँ ना उस तरह से आप करके देखिए, अगर आपको अच्छा लगता है तो मुझे प्लीज़ कमेंट डाउन ज़रूर करना, अपना फीडबैक ज़रूर शेयर क्या कीजिए गाइज, मुझे अच्छा लगता है आपके जवाब देने में। आप कोई भी क्वेरी है मुझसे पूछ सकते हैं स्किन से रिलेटेड, मेकअप से रिलेटेड, ठीक है। तो अब स्टार्ट करें, मुझसे टैप टैप करके ब्लेंड करेंगे अच्छी तरह से ब्लेंडर से। उसके बाद मैक का लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ जो काफ़ी अगेन बहुत लाइट वेट है। अच्छे से उसको सेट करेंगे। सेट इसलिए करते हैं ना गाइस ताकि आपके जो आई मेकअप है वो बहुत ही अच्छा उभर के आए। ये है रेवोल्यूशन का कलरफुल पैलेट जो मैंने AMOZON से बाय किया था। हर एक प्रोडक्ट का परचेस लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चेक कर लेना। सो इसमें से मैं पिंक शेड लगाऊंगी, इससे पहले मैंने टेप लगा लिया है। ये है ब्रश, काफ़ी अच्छा ब्रश है। पिंक शेड लेके मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। कट क्री क्रीज एरिया पे इसे ब्लेंड करना है दोनों आईज पे। उसके बाद लूँगी उसी पैलेट में से डार्क थोड़ा सा शाइनी कलर है, HOT pink कलर कह सकते हैं, जैसे मेरी टी शर्ट है इसी रंग का है। मैं इसे आउटर लिड पे अप्लाई करूँगी वी शेप में, क्योंकि मुझे आउटर लिड थोड़ी सी डार्क चाहिए, अंदर को थोड़ा सा मैं ग्लिटर यूज़ करने वाली हूँ जो वेडिंग लुक के लिए बहुत अच्छा है। गाइस रेड कलर तो सभी पहनते हैं, एक बार HOT pink ट्राई करके देखना, बहुत अच्छा लगता है। ये है ग्लिटर जो मैंने AMOZON से बाय किया था, ये पॉपी फील का है, बहुत ही अच्छे ग्लिटर हैं, लाइट और डार्क शेड्स हैं इसमें से देखिए।
फिंगर टिप से मैं अप्लाई करूँगी, बहुत ही मस्त कलर है, हाईली पिगमेंटेड है। इसको कभी ब्लेंड नहीं करना है, इसको फिंगर टिप से टैप टैप करूँगी। मुझसे ना गाइस फिंगर से अच्छे से हो नहीं पाया अंदर तक, तो मैंने फ्लैट ब्रश से लेकर उसे इनर कॉर्नर तक लगाया है ताकि कहीं पर भी पैची या गैप ना लगे, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखें आप और ज़रूर लगाएं। उसके बाद हम ले रहे हैं ये लैक्मे का एल एटीन का आईलाइनर, जो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। सो मैं एक विंग ड्रॉ करने वाली हूँ अच्छे से, क्योंकि मुझे थोड़ा सा गाइस आफ्टर bridal makeup है, थोड़ा थिक आईलाइनर लगाएंगे हम ताकि हमारे आइज़ जो है ना वो बड़ी दिखें। और आप देखिए मेकअप के बाद मेरे आइज़ ना काफ़ी बड़ी साइज़ में लग रही थी, क्योंकि मैं नीचे बॉर्डर लाइन पे थोड़ा सा ना स्मच कर लिया था। तो हम आईलाइनर लगाएंगे, विंग क्रिएट करेंगे अच्छा सा और थोड़ा थिक लगाएंगे ताकि हमारी आइज़ ना थोड़ी हाईलाइट लगे। अब देखिए मैंने उसी पैलेट में से एक छोटे ब्रश से मैंने कलर लिया है, ये है ग्लिटर पिंक कलर का, जो मैं इनर कॉर्नर पे लगा रही हूँ। इसे लगाने के बाद ना गाइस मुझे इनर कॉर्नर हाईलाइट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप देखेंगे डिफरेंस, देखिए काफ़ी अच्छा। मैं साथ ही साथ अपने हस्बैंड से भी बात कर रही हूँ। सो देखिए मैंने लगाया, बहुत ही प्यारा लग रहा था गाइस, ट्रस्ट में बहुत ही प्यारा। एक बार आप ट्राई करना ये और मुझे बताना कमेंट डाउन करके, ठीक है। सो देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब मैं हाइलाइटर से गाइस अपनी ब्रो बोन एरिया को हाईलाइट कर लूँगी। बस हो गया मेरा मेकअप ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। ये है आ, मस्कारा, जो मैं अगेन अच्छे से मस्कारा, पता है गाइस लैशेज लगाने से पहले आप मस्कारा जरूर लगाएं, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूँगी, अच्छा मस्कारा नहीं है, ठीक है। उसके बाद एन वाई बी के the apple on my eyes, ये काजल है, काफ़ी अच्छा कलर काजल है जो मैंने पर्पल से बाय किया। वन स्टॉक में ही आपको डार्क शेड मिलता है, तो अच्छे से लगाऊंगी मैं आईलिड पे। उसके बाद मैं कर रही हूँ, ये है रूफा की लैशेस, जो काफ़ी अच्छी है, Bridal लुक के लिए बहुत ही बढ़िया है। ये नेचुरल लुक देती है, एकदम कर्ल हो जाती है अपने आप ही, कर्ल वाली है, ये बहुत ही अच्छी है। तो मैंने अच्छे से सेट कर लिया। अब उसके बाद आई एम सी डैम का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, जो अगेन बहुत अच्छा है, सिलिकॉन बेस है। आपके जितने भी पोज हैं, अगर ओपन पोज की प्रॉब्लम है गाइस, हमें मेकअप चाहिए लॉन्ग लास्टिंग, क्योंकि Bridal makeup एक दो घंटे के लिए नहीं होता, कम से कम दस बारह घंटे के लिए हमें करना पड़ता है। सो इसको अच्छे से टी जोन एरिया में लगा रही हूँ। मेरा ये स्वेटिंग एरिया है, वैसे स्वेटिंग हो नहीं रही है क्योंकि अभी विंटर, लेकिन फिर भी आप लगा लें तो अच्छा रहेगा। ये है मेबेलिन का फिट मी फाउंडेशन, जो ट्वेंटी फोर आवर के लिए स्टे करता है, काफ़ी अच्छा है, अच्छी कवरेज वाला है। Bridal makeup के लिए वैसे भी हाई कवरेज फाउंडेशन चाहिए। मैंने एक चीज़ आपके साथ शेयर नहीं कर पाएगा, इसमें मैंने इल्यूमिनेटर भी लगाया है ताकि थोड़ा सा शाइनी लुक हो। अब अच्छे से इसे ब्यूटी ब्लेंडर से हम ब्लेंड करेंगे, टैप टैप करके नेक एरिया भी कवर करेंगे, क्योंकि हमें बिल्कुल भी पैची स्किन नहीं चाहिए, एकदम इवन टोन लगनी चाहिए। तो अच्छे से हम ब्लेंड करेंगे और ब्लेंडिंग के लिए टाइम दिया देना है गाइस, एटलीस्ट दस से पाँच मिनट। उसके बाद में लूज़ मैक के लूज़ पाउडर से उसे सेट भी करना है। सेट करने से क्या होगा मालूम है, आपका मेकअप ना लॉन्ग लास्टिंग रहता है और बहुत ही फ्लॉलेस लुक देता है। सो सेटिंग पाउडर से सेट जरूर कर ले।
सेट करना बहुत ज़रूरी है अगेन गाइस। ये है ये है वेट एंड वाइट का मोस्ट फेमस पैलेट, जिसमें से मैं डार्क कलर लेती हूँ हमेशा कॉन्टोरिंग के लिए। मेरे पास to be very honest contouring की स्टिक नहीं है, छोटी सी है, लेकिन मैं कॉन्टोरिंग ज़रूर करूँगी। और कॉन्टोरिंग करने के बाद आप डिफरेंस देखिए गाइस, कितना अच्छा फेस ना एकदम कटिंग लगती है फेस की। आपकी जो जॉ लाइन है और चिक लाइन है और जो फोर हेड लाइन है, एकदम अल-, अलग सा डेफिनेशन मिलता है गाइस। देखिए आपका ब्रॉड, जैसे मेरा ब्रॉड है, आपका फोरहेड, तो आप ज़रूर ट्राई करें। नोज़ एरिया इस तरह से कट करते हैं ताकि जो आगे से अगर मोटी नोज़ है तो थोड़ी पतली लगेगी, ठीक है। ये अच्छे से ब्लेंड भी करना है बाद में। अब ब्लेंड करने के बाद एक छोटी सी टिप मैं आपको बताती हूँ, आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ गाइस, ज़रूरी है। देखिए अच्छे से ये जो बोन्स होती है हमारी फोरहेड की, और ये अच्छे से एकदम हाईलाइट होने लगता है। अब इसे हम एक टिप बताती हूँ मैं आपको, जिससे कि आपका फेस और ज़्यादा लिफ्ट मिलेगी कॉन्टोरिंग को। मैं ये लैक्मे नाइन टू फाइव का पाउडर है, जिसे मैं नीचे कॉन्टोरिंग के नीचे वाली लाइन पे लगा रही हूँ, ताकि कॉन्टोरिंग जो है ना वो आपकी हाईलाइट हो। आप एक साइड को मुँह करेंगे तो आपकी जो चिक बोन एरिया है, बोन्स है, वो दिखने लगी, एकदम शेप में लगता है फेस, ठीक है। उसमें से मैं इसी पैलेट में से एक पिंक शेड ले रही हूँ। अगेन मैंने ब्लशिंग के लिए लिया है, थोड़ा सा शिमरी है इसलिए मुझे हाइलाइटर की भी ज़रूरत नहीं है। सो मैं अच्छे से ब्लश करूँगी। इस बार मैं ब्लश अलग से यूज़ नहीं करी, रेवोल्यूशन पैलेट में से ही मैंने लिया है। सो अच्छे से मैं हाईलाइट प्लस ब्लश कर रही हूँ ताकि मेरे जो चिक हैं वो एकदम हाईलाइट हो, बहुत प्यारे से लगे। सो अब मेरी जो नाक है, नोज़ एरिया, उसको भी मैं थोड़ा हाईलाइट कर रही हूँ। और अच्छे से एक मैं पेंसिल ले रही हूँ गाइस, उससे अगर आपके लिप्स ना मोटे हैं तो आप ये जो पतले हैं तो ज़रूर ट्राई करें। वैसे मोटे होंठ का बहुत ज़्यादा फैशन है, लेकिन मैं इतना वो नहीं करती क्योंकि मेरे लिप्स, मेरा मानना है मेरे लिप्स एकदम परफेक्ट है, ना मोटे ना पतले हैं, लेकिन आप कर सकते हैं। लेकिन लाइनिंग करने से ना एकदम लिपस्टिक ना फैलती नहीं है गाइस, बस ये है। तो अच्छे से मैं लाइनिंग करूँगी इससे। अब मैं ले रही हूँ ये हॉट पिंक और रेड शेड है, किसका है मालूम है? हुडा ब्यूटी का। उसमें से रॉ पिंक हॉट कलर लिया है गाइस। क्या लिपस्टिक्स हैं, मैं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, आप परचेस कर लेना। ये मैंने MESSHO से लिया था, पूरा किट है गाइस, बारह लिप ग्लॉस का। सो देखिए एकदम मस्त से लग रहे हैं कलर, बहुत ही प्यारा लिप्स कलर लग रहा है। जैसी मेरी ड्रेस है, जैसा मेरा लहंगा है, मैंने उसी कलर का लिया है और अच्छे से मैंने इसको फिल किया है, बिल्कुल भी ड्राई नहीं होते इससे गाइस, बहुत ही अच्छा लॉन्ग लास्टिंग है, आप जरूर ट्राई करें। ये है वेट एंड वाइट का नेचुरल फिनिश स्प्रे। भाई स्प्रे, सेटिंग स्प्रे जरूर इस्तेमाल करें, ये दस से बारह घंटे आपका मेकअप बिल्कुल भी हिलेगा नहीं, टिका रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, ट्रस्ट मी। उसको अच्छे से सुखा लिया मैंने और सुखाने के बाद देखिए मेरा मेकअप तैयार हो गया। अब एक कमी है, देखिए अभी दिखाती हूँ मैजिक।
ये हो गया मेरा फुल Make up look. कैसा गाइस कैसा लग रहा है? मुझे बहुत प्यारा लगा। आई होप आपको भी पसंद आएगा गाइस। मैंने बहुत मेहनत की है इस लुक के लिए। सो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब ज़रूर ज़रूर subscribe करना, अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करना। सो, सारी ज्वेलरी मैंने लोकल मार्केट से परचेस की, जहाँ पर मैं रहती हूँ। काफ़ी अच्छा लुक है ये, bridal makeup look है, आप घर पर ही कर सकती हैं, मेरे कहने का मतलब ये है। सो, पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को subscribe करना ना भूलें। Till then bye bye.